तो फ्रेंड्स मेरे हाथ में ये fire boltt का smart watch. तो आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप इसमें अपना photo kaise laga sakte hain, wallpaper kaise सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि photo को लगाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे इसको ऐप से कनेक्ट करना पड़ेगा, अपने smart watch को ऐप से कनेक्ट करना पड़ेगा। तो ये जो fire boltt का smart watch है वो dafit ऐप से कनेक्ट होता है। तो फ्रेंड्स मैंने इसको कनेक्ट कर लिया है। Photo लगाने के लिए सबसे पहले कनेक्ट करना ही पड़ेगा, तभी आप इसमें बहुत सारे सेटिंग्स जो है यूज कर पाएंगे, जैसे photo लगाना, कॉन्टैक्ट सेव करना, कैमरे की जो फीचर आती है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको कनेक्ट करना है। अगर आपको कनेक्ट करने नहीं आता है तो इसके ऊपर मैं ऑलरेडी video बना चुका हूं, तो video का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या फिर आई बटन में मिल जाएगी, तो वहां से जाके देख के और कनेक्ट कर लीजिए सबसे पहले, ठीक है। तो चलिए ऐप को ओपन करते हैं photo लगाने के लिए। तो ऐप को सिंपली आपको ओपन कर लेना है यहाँ से। ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे जो है आपकी टुडे एक्टिविटी शो कर रही है, जैसे आपने के स्टेप शो कर रहे हैं, sleep monitoring, heart rate monitoring show कर रहे हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स आपकी जो है वर्कआउट शो करेगा। उसके बाद यहाँ पे जो फ्रेंड्स आप जब क्लिक कीजिएगा तो आपकी सारी सेटिंग्स यहाँ पे शो करेगी। जैसे आपको wallpaper लगाना है तो यहाँ से चेंज कर सकते हैं अपना wallpaper, कोई सा भी wallpaper लगा सकते हैं यहाँ पे जो शो कर रहा है। यहाँ से आप photo भी लगा सकते हैं। यहाँ से नोटिफिकेशन का, जो कैमरा का, कॉन्टेक्ट का, सारी सेटिंग्स मैंने उस video में कवर किया है, तो उस video को जाके जरूर देखिएगा। इस video में फ्रेंड्स आपको photo लगाना सिर्फ मैं बताऊंगा। यहाँ पे फ्रेंड्स फेस गैलरी आपको मिल जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप जब आप क्लिक कीजिएगा, फेस गैलरी पे क्लिक कीजिएगा तो पूरी गैलरी खुल जाएगी आपके सामने। और यहाँ पे बहुत सारे वॉच फेसेस आपको मिल जाएंगे, आर्ट वाले मिल जाएंगे, फनी मिल जाएंगे, यहाँ पे कलरफुल मिल जाएंगे, ठीक है। तो बहुत सारे आपको क्लासिक एक्टिविटीज वाले सब मिल जाएंगे यहाँ पे बहुत सारे। तो इसमें से आप कोई भी लगा लीजिएगा, प्रोसेस सेम होगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है तो यहाँ पे आपका जो है हो जाएगा। जैसे मैं इसको लगाना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे फ्रेंड्स ये लगना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए जीरो परसेंट हो गया है। जैसे ही हंड्रेड परसेंट होगा यहाँ पे जो वॉच फेस है आपके smart watch में शो करने लग जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे डाउनलोड फिनिश्ड हो गया और ये जो वॉच फेस हमने चेंज किया था यहाँ पे शो कर रहा है। तो कुछ इस तरीके से कोई सा भी वॉच फेस आप आसानी से लगा सकते हैं। अब फ्रेंड्स बात करें यहाँ पे कि अपना photo आप कैसे लगा सकते हैं। इसी वॉच फेस में फ्रेंड्स आपको यहाँ पे एक एडिट का ऑप्शन मिल जाएगा। देखिएगा तो यहाँ पे ग्रीन कलर में एडिट लिखा होगा, तो सिंपली आपको एडिट पे क्लिक करना है। एडिट पे क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल करके सबसे लास्ट में चले जाना है। तो यहाँ पे चूज फ्रॉम एल्बम का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा चूज फ्रॉम एल्बम में, तो आपकी गैलरी खुल जाएगी अगर आपने परमिशन दे रखी होगी तो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो photo खोलना चाहते हैं या फिर गैलरी खोलना चाहते हैं, तो मैं photo खोलना चाहता हूँ। Photo खोलने के बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ से बहुत सारे आपके गैलरी में जो photo है वो शो कर रहे हैं। तो मैं कैमरे पे क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स मैं इस पे क्लिक कर दूंगा, ये वाला photo लेना चाहता हूँ तो मैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे इसको क्लिक करूंगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं टिक पे क्लिक कर दूंगा तो टाइम जो है नीचे शो कर रहा है, photo अच्छे से शो कर रहा है। तो मैं वैसे कर लिया, जैसे टाइम शो करे चेहरे पे ना आए। उसके बाद तो मैं कलर चेंज कर सकता हूँ यहाँ से टाइम का। यहाँ से फ्रेंड्स टाइम कहाँ शो कराना चाहते हैं, नीचे कराना चाहते हैं, ऊपर कराना चाहते हैं। ऊपर कराना चाहते हैं तो अबव पे क्लिक करके डन पे क्लिक कीजिएगा तो ऊपर शो करने लगेगा, ठीक है। अगर बिलो पे क्लिक करके डन पे क्लिक कीजिएगा तो नीचे शो करने लगेगा, ठीक है। यहाँ से फिर अबव टाइम मिल जाता है, तो अबव टाइम पे आप क्लिक कीजिएगा तो टाइम के ऊपर आप डेट शो कराना चाहते हैं तो डेट पे क्लिक करके यहाँ पे डन कीजिएगा तो डेट शो करने लगेगा, ठीक है। टाइम के नीचे आप क्या शो कराना चाहते हैं, sleep monitoring, heart rate monitoring, जो यहाँ पे आप स्टेप शो कराना चाहते हैं तो स्टेप पे क्लिक कीजिएगा तो नीचे स्टेप भी आपके शो करने लग जाएंगे, ठीक है। यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं। ये सारी सेटिंग्स फ्रेंड्स कर लेने के बाद आपको क्या करना है कि सिंपली सेव पे क्लिक कर देना है यहाँ पे, ठीक है। जैसे ही फ्रेंड्स आप यहाँ पे सेव पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे स्विचिंग बैकग्राउंड का आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाएगा और यहाँ पे आपका जो बैकग्राउंड है वो स्विच हो रहा है, यहाँ पे लोडिंग भी आपके स्मार्ट वॉच में शो कर रहा है, ठीक है। तो जैसे ये पूरा होगा फ्रेंड्स, जो स्मार्ट वॉच में फोटो जो हमने यहाँ पे सेट किया है वो शो करने लग जाएगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इस तरीके से जो है हमारा फोटो शो कर रहा है, यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। 400 केबी तक का अगर फोटो आप लगाते हैं तो यहाँ पे क्लियर आएगा, बिल्कुल ही क्लियर आएगा। 400 केबी तक का आप फोटो कर सकते हैं। फोटो कंप्रेसर आता है, बहुत सारे एप्लीकेशन आते हैं जो फोटो की क्वालिटी को कम ज़्यादा करते हैं। स्क्रीनशॉट लेके भी उसको आप कम कर सकते हैं। आजकल जो कैमरे आते हैं फ़ोन में चार एम बी, पाँच एम बी, तीन एम बी के फोटो खींचते हैं, तो यहाँ पे थोड़ा सा जब आप कम एम बी का फोटो लगाइएगा, क्योंकि स्क्रीन इसकी छोटी है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आपको सहूलियत होगी, अच्छे से शो करेगा, आपका फोटो साफ नजर आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है आपके स्क्रीन की डिस्प्ले की क्वालिटी पे कि आपका जो डिस्प्ले है कौन सी क्वालिटी का है, एच डी है, एल सी डी है, फिर एमोलेड है, कौन सा डिस्प्ले है, इस पे भी डिपेंड करता है कि फ्रेंड्स आपका जो wallpaper है किस तरीके से शो करेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से जो है अपना फोटो आप लगा सकते हैं। और भी बहुत सारी सेटिंग है फ्रेंड्स यहाँ पे, तो इसके बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, तो video का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके जरूर देखिए। और video पसंद आए तो video को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड्स मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।